ओमो नमाहिश्वाय दोस्तो मेश राशी वलेजाबकों का इस चैनल पे स्वागत इस वडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं जिवनी सक्ती और उर्जा के देवता आपके राशी के स्वामी मंगल 15 मार्च 2024 को साम 5 बचकर 42 मिनट पर मकर राशी को छोड़कर कुम्ब राशी में प्रविस करने वले हैं और 22 अप्रेल 2024 तक मंगल कुम्ब राशी में ही गोचर करने वले हैं इन 49 दिनों की सम्यावधि में मंगल देव सनी के साथ यूति भी बनाने वले हैं इसका देश काल वातावरण के उपर प्रवाव देखने के लिए मिलने वला है और इसका सभी वारा राशी वले जात्कों के जीवन में भी प्रवाव पढ़ने वला है इसका मेश राशी वले जात्कों के जीवन में किस प्रकार का प्रवाव दिखाई देगा इस वडियों में हम आपको जानकारी देने वले हैं किन-किन शत्रों में मंगल आपको साकरात्मक्ता देने वले हैं और कहां पर आपको सावधानी पूर्वक चलने के आवसकता भी रहने वली है तुमेश राशी वले जात्कों आकास मंडल में नव ग्रह होते हैं नव ग्रहों में मंगल को सेनापती का दर्जा प्राप्त है, मंगल को साहस और संकल्प सक्ति का, छोटे भाई वेहनों का, ताकत का, अचल संपत्ति का, सौतेली मा का, विग्जान का कारक माने जाता है, इन सभी चीजों पर मंगल का विशेश प्रभाव होता है मंगल यदि जन्म कुण्डली पर सुब अवस्था में विराजित हों, अपनी रासियों में मौजुद हों, या उच्चस्त अवस्था में प्रभावी हों, मकर रासि में प्रभावी हों तो ऐसा व्यक्ति अपने जिवन में दिर्ड इच्चा सकती के साथ सभी च्चत्रों में काम करता है मंगल का बली प्रभाव भिन्य भिन्य वाता वरण में डटे रहने की अभोत पूर्व छमता प्रदान करता है वहिया मंगल अगर मजबूत हों, तो खेल, सेना, सारिरिक प्रतिस परधा से जुड़े हुए छित्रों में कम प्रयासों में सफलता मिलती है बली मंगल का प्रभाव सभी प्रकार के मान सम्मान के इस्थती को भी दिलवाता है और परिवार जनों का भरपूस सहयोग भी दिलवाता है वहीं दूसरी और मंगल असुप ग्रहों के साथ फ्रभावी हों या जन्म कुंडली में मंगल खराब अवस्था में नेचस्थ अवस्था में विराजित हों डिप्रेशन, मान सम्मान की कमी, अलसर, ट्यूमर, रक्त चाप, फोड़े फुन्सी की समस्या, बीपी की समस्या, शरीर में होती है और मंगल अगर कमजोर हों तो छोटे भाई बहनों के साथ संबंध भी खराब रहता है तथा जीवन में जमिन जादा से संबंधित मुकदमे बाजी में केवल धन का नुकसान होता है लेकिन जीवन में विजय नहीं मिल पाती है अब आई हम आपको बताते हैं कि मेसरासी बले जापकों के जीवन में किस प्रकार का प्रभाव मिलेगा और कहां पर आपको सावधानी पूरवक चलने की आप सकता भी इस समयावधि में रहने बली है ये फलादेश आपके जवंदर आपसी के उपर प्रभावी है तो आप इसे इसी आधार पर देखें में सरासी वेले जवंदर आपको मंगल आपके प्रथम भाव और आपके अश्टम भाव के स्वामी होकर दिनांक 15 मार्च 2024 को आपके एकादस भाव में प्रविश करने वेले हैं कुंडली का जो एकादस भाव है काफी महत्वण भाव कहा जाता है इस भाव से लाव कर्म के द्वारा उपारजित धन मनों कामनाओं की पूर्ती के बारे में जेश्ट भराता यानि बड़े भाई के बारे में पुत्र वधू के बारे में विचार किया जाता है आपके एकादस भाव पर मंगल की मौजुद्गी आपको कई प्रकार का सुप परिणाम देने वली है सबसे पहले तो इस सम्या वधि में मेश रासी वेले जातकों के जिवन में चुकि आपके रासी के स्वामी मंगल लाव भाव पर मौजुद है तो कर्म छेत्र में आपको संतुष्टी और साकरात्मक परिणाम भी आपको देने वली है मेश रासी के ऐसे जातक जो वर्तमान समय में किसी प्रकार की नौकरी कर रहे है नौकरी पिसा जातकों के मन में उल्लावस की भावना का विकास होगा और जवज़स्त सफलता आपको मिलने वली है देखे मंगल और शनी युती बनाकर दोनों ग्रह गुचर कर रहे हैं और दोनों ग्रह एक ही नक्षत्रों में 6 अप्रेल के पश्याद प्रभावी होने वली है ये समय आपके जिवन में बहुत ही खास परिनाम आपको देने वला है मेश रासी वले जातकों के जिवन में धन की वृद्धी कई स्रोतों से धन लाब की प्रभल संभावना आर्थिक द्रिष्टी कौन से नजर आ रही है रासी के स्वामी आपके लाब भाव पर प्रभावी है जिनकी चतुर्थ द्रिष्टी आपके धन भाव पर जाने वली है सब्तम द्रिष्टी आपके संतान भाव पर और अश्टम द्रिष्टी आपके रोग भाव पर जाने वली है तो वर्तमान में 42 दिनों में मंगल आपके धन भाव और लाब भाव दोनों को काफी प्रिसस्त कर रहे हैं तो यहाँ पर तेजी से धन कमाने में आप सक्षम रहने वेले हैं आपके जिवन में कई स्रोतों से धन लाब भी मेर्स राशी वेले जातकों को मिल सकता है देखे मंगल की जो सब्तम दृष्टी है वो आपके राशी के पंचम भाव पर जा रही है तो जो जातक सिक्षा के छेत्रों में जोड़कर अध्यान कर रहे हैं विद्यार्थी जिवन में जोड़े हुए जातकों के मन में उल्लास, प्रिशन्यता और सिक्षा में सफलता की संभावना भी इस सम्यावधी में आपको देखने के लिए मिल सकती है यदि आप रिलेशन्सिप में जोड़कर चलने हैं तो मंगल की अनकूल द्रिश्टी आपके पंचम भावपर जाएगी रिश्टों में समर्पंड, जीवन साथी का भरपूर तालमेल और प्रेम सम्बंदों में उल्लास यानि प्रेम और वैवाहिक जीवन दोनों के लिए ये समय बहुत ही बहतर रहने वाले है और इस गोचरकाल के दोरान जो मंगल है वो अपनी अश्टम द्रिश्टी आपके रोग भाव को डालने वाले है यहाँ पर आपके प्रतिरक्षा मजबूत होने वाले है इम्मेन शिष्टम और आपका प्रतिरक्षा तंत्र मजबूत होगा तुमेसरासी बेले जापतकों यदि आपको आखों में समस्या है हड़ी जनी समस्या है किसी प्रकार का सरीर में दर्द बना रहता है या वरतमान में बी-पी की समस्या रक्त चाप फोडे-फुन्सी की समस्या बनी हुई है तो इस सभी चीजों से मंगल आपको निजात भी देने बले हैं। और दूसरा में इस राजी वले जातकों को अपने व्यक्तिगे जीवन में बड़े बुजर्ग व्यक्तियों के अनुभवों को मानना, अनुभवी व्यक्तियों के राय लेना स्रेष्ट रहने वले है। तो इस सम्यावधि में यदि आप सुन्दर कांड या हनुवान चालिशा का पाट करते हैं, तो इस्थति आपके जीवन में सुब बनने वली है। मंगल जनी सभी प्रकार के दुस्वरवावों को जीवन से दूर करने के लिए में सरासी वेले जाप्तों को मंगल का दान करना चाहिए। गेहूं, तांबा, गुड, खाण, इन चीजों का दान किसी सात्विक ब्रामण को पूर्ण रूपर स्रद्धा दक्षिना भाव से करते हैं, तो इस्थति आपके जीवन में सुब बनने वली है। मंगल बार के दिन यदि आप हनुमान मंदिर में जाकर हनुमान चलिशा का पाट करते हैं, लाल धोज, यदि आप फैर आते हैं, तो इस्थति आपके जीवन में सुब बनने वली है। उमिध्यय जानकरी में सरासी वेले जाप्तों को बेहतर लगे। आने वले समय में यदि आप अन्य वीडियोज को देखना चाहते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ओम नमा श्वेट।